हर एक टेक्नोलॉजी के अंदर आप दे लें, दुनिया में तो नंबर वन है या फिर Only 1 है।
कि क्या सबूत है, सूरज के पास चले गए, हाय जल के मरे क्यों नहीं, मतलब जल के राख क्यों नहीं हो गए, सूरज के पास तो कोई जा ही नहीं सकता।
में पाकिस्तान का रुख जो है वो नीचे की तरफ है।
जय हिंद दोस्तों, मेरे वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों आज PAK media बात कर रहा है कि चंद्रयान सक्सेसफुल होने के बाद भारत का कॉन्फिडेंस बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया है और अब भारत सूरज पे मिशन भेजना चाहता है और भारत ने डिसाइड किया है कि अब सूरज पे भारत मिशन भेजेगा। तो ये सुन के pakistani media के होश उड़ गए। pakistani media कह रहा है कि जब उन्होंने पहली बार सुना था कि भारत सूरज पे मिशन भेज रहा है तो उन्हें मजाक लगा था, पर जब उन्होंने डिटेल पढ़ा तब उन्हें पता चला कि ये मजाक नहीं, ये सच्चाई है। और pakistani media ये भी कह रहा है कि जैसे ज़ैद हामिद ने चंद्रयान पे सवाल उठाया था, तो अब sun mission पे भी ज़ैद हामिद जैसा कोई बंदा सवाल उठा देगा कि सूरज पे भारत गया तो जल क्यों नहीं गया। तो pakistani media आज इस पे बातचीत कर रहा है। दोस्तों ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए और इंतजार न करके ये वीडियो देखते हैं।
भी देखें जब से नरेंद्र मोदी आए हैं, वो लोग नरेंद्र मोदी के हुकूमत के अंदर इतने नेशनलिस्ट हो गए हैं, india को सिर्फ और सिर्फ india मानते हैं और india के अलावा किसी दूसरे मुल्क का वो कंपैरिजन पे आने ही नहीं देते।
जी ऐसे ही है
बड़ी मिसाल ये है कि देख लें वो कितनी तरक्की कर रहे हैं। हर एक टेक्नोलॉजी के अंदर आप दे लें, दुनिया में तो नंबर वन है या फिर Only 1 है।
सर मैं अभी तकरीबन एक महीना पहले कतर से होके आया हूँ। मैं विज़िट पे गया था तो वहाँ पे जितने भी इंडियंस हैं ना वो अपने आप को इंडियंस कहते हैं। हम यहाँ पे हम स्टेट गिनना शुरू हो जाते हैं कि हम पंजाबी हैं, हम सिंधी हैं, तो हम कश्मीर से हैं। हमारे पाकिस्तानी वहाँ पे मैंने देखे हैं वो अपने आप को स्टेट के अंदर जो है ना इंक्लूड करते हैं कि हम इस स्टेट से ऊपर हैं, तो वो अपने आप को इंडियन इंक्लूड करते हैं कि हम india से हैं, मतलब पूरे india के अंदर जो है ना, तो उनके अंदर जो एकता है ना वो हमारे अंदर है नहीं।
कि india अब सूरज की तरफ जा रहा है। India's first mission to the sun set for launch on second of September. के मतलब सूरज की तरफ, मतलब तुसी की कीता है कि हुण <laughs> सूरज वल मुंह कर लेता है। तो बहुत कमाल की बात है ये। aditya l1 जो है उसका जो एम है वो ये है कि जो सन सीक्रेट्स हैं अब उनको भी रिवील किया जाए। हम तो इसके बाद भी यही सवाल उठाएंगे कि क्या सबूत है, सूरज के पास चले गए, हाय जल के मरे क्यों नहीं, मतलब जल के राख क्यों नहीं हो गए, सूरज के पास तो कोई जा ही नहीं सकता, तो वो कैसे चले गए। ये सवाल हो सकता है कि हमारी तरफ से कोई, जिस तरह की हम इससे पहले उठाया था ना कुछ लोगों ने, हमने आपको बताया था कि चंद्रयान थ्री का हम प्रूफ मांग रहे थे, हम सबूत मांग रहे थे ना, तो हो सकता है कि ज़ैद हामिद साहब फिर ये कहें कि देखें ज़रा बेवकूफ़ी देखें इनकी, ज़रा इनकी बेवकूफ़ी मुलाहिज़ा करें कि सूरज तक पहुंचने की बात कर दी भाई, वहाँ पे कोई जा सकता है मुझे बताएं, कह रहे हैं वहाँ पर चले गए। कितने बेवकूफ़ हैं कि हमें बेवकूफ़ बना रहे हैं कि हम ये बात मान जाएंगे। वो कहेंगे सबूत ले आओ, ਕਿੱਥੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਸਬੂਤ? ਕੱਢੋ ਰਸੀਦਾਂ, ਰਸੀਦਾਂ ਕੱਢੋ, ਸਬੂਤ ਕੱਢੋ।
तो बैरिस्टर साहब, पाकिस्तान में एक माइंडसेट है जो ये कहता है कि पाकिस्तान india जो है वो चांद पे ही नहीं गया, वो सूरज पे को सर्वे करने की बातें कर रहे हैं और हम कह रहे हैं कि वो चांद पे ही नहीं गए, जिसमें पाकिस्तान के फॉर्मर एक एम्बेसडर हैं अब्दुल बासित साहिब और ज़ाहिद हामिद साहब जो है, उस पर हमने पहले भी बात की है, लेकिन ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ये जो माइंडसेट है कि एक तरफ हमने सूरज पे को सर्वे करने के लिए सैटेलाइट लॉन्च करनी है और एक ये है कि नहीं ये तो एनिमेटेड है, ये आप क्या समझते हैं ये डिफीटेड माइंडसेट है, हम चीज़ों को रीड नहीं कर पा रहे या कि हम पुराने वो जो उस माइंडसेट से निकल नहीं पा रहे? So what do you make of this?
देखें जी, यही सवाल कल किसी ने किसी और सेटिंग में मुझसे पूछा था, तो मैंने इसका जवाब ये दिया था कि ये मसला जो है इस बात का है कि आपका रुख किस तरफ है। अगर आपका रुख चांद और सितारों और सूरज की तरफ है तो ज़ाहिर है आप ऊपर जाएंगे ना, उधर ही जाएंगे। हालांकि ये ऊपर नीचे कायनात में कुछ नहीं है, लेकिन हमारी लैंग्वेज में, ले मैन लैंग्वेज में ऊपर की तरफ, जबकि जो है इसी लैंग्वेज में पाकिस्तान का रुख जो है वो नीचे की तरफ है। तो जब आपका रुख नीचे की तरफ हो तो फिर आपसे कोई किसी ने मुझसे पूछा जी पाकिस्तान चांद पे क्यों नहीं जा गया, जबकि ये बाकी मुल्कों ने कोशिश की, ये इसने एटॉमिक बम बना लिया, तो चांद पे जाना कौन सा जो है वो। तो मैंने कहा कि ये क्वेश्चन ऑफ डायरेक्शन है। पाकिस्तान में जो है वो साइंस और टेक्नोलॉजी को जिस तरीके से ट्रीट किया जाता है, वो आपका ये लफ्ज़ जो है ना माइंडसेट, ये उसको रिफ्लेक्ट करता है कि वो माइंडसेट ही अगेंस्ट साइंटिफिक थिंकिंग है। हद तो यहाँ तक है कि जिन लोगों ने एटॉमिक बम बनाया वो भी जो है वो मुख्तलिफ जगहों पे जाके अपनी तहरीरों में और तकरीरों में जो है वो अनसाइंटिफिक किस्म के मैसेजेस पब्लिकली देते रहे या स्टूडेंट्स को देते रहे या इस तरह की चीज़ों पे देते रहे। तो इसकी वजह से एक माइंडसेट बन गया जी जो एंटाई साइंस और एंटाई टेक्नोलॉजी माइंडसेट है। उसकी वजह से ज़ाहिर है कि आपकी जब एक सोच ही बदल गई तो आप किस तरीके से फिर अपने जो है वो तालीमी इदारों में या अपनी टेक्स्ट बुक्स में या अपने जो आपका निसाब है उसमें ऐसी चीज़ें डालेंगे जिसकी वजह से आप एक जो है वो साइंस बेस्ड सोसाइटी को जो है वो डेवलप कर सकें। यही वजह है कि आज पाकिस्तान जो है वो साइंस और टेक्नोलॉजी के मैदान में दुनिया में बहुत पीछे है। ये कोई india के साथ तो खैर कंपैरिजन तो है ही नहीं वो उस हिसाब से, चूँकि india जो है वो साइंस और टेक्नोलॉजी में अब एक लीडिंग शक्ल इख्तियार कर गया है हर महाज़ पे, और उसके जो स्कूल कॉलेजेस हैं, ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशंस हैं, ये सारे जो है मामलात हैं आपके सामने हैं। लेकिन किसी भी मुल्क से आप इसको कंपेयर करके देखें, इस वक्त पाकिस्तान का कंपैरिजन जो है वो बहुत ज़्यादा है। अगर आप वो करें तो ये अफ़गानिस्तान जैसे लोग जो मुल्कों के साथ जाके बनता है।
चलिए दोस्तों इस वीडियो पे बात करते हैं। तो isro ने sun mission की बात बहुत पहले ही कर दी थी जब चंद्रयान सक्सेसफुल हुआ था। तो isro ने सन और वेनस दोनों मिशन की बात की थी। और pakistani media जो कह रहे कि हमें तो पहले मजाक लगा, तो पाकिस्तान के पहले मजाक इसीलिए लगा क्योंकि पाकिस्तान ने सोचा था कि सन के सरफेस पे isro कोई मिशन भेजेगा जो मजाकिया है। ऐसा नहीं है, सन के ऑर्बिटर पे isro मिशन भेजेगा ताकि वहाँ से जो रे आती है उसका एनालाइज किया जाए, तो इसलिए इसे sun mission कहा जाता है। sun mission ऐसा नहीं कि भारत सन के सरफेस पे मिशन भेजेगा। sun mission इसीलिए क्योंकि भारत सन के ऑर्बिटर पे ये मिशन भेजेगा ताकि उस जगह का एनालाइज किया जाए, तो इसीलिए pakistani media को ये पहले मजाक लगा होगा। और आखिर में मैं ये कहूँगा कि PAK media ने जो कहा कि जैसे चंद्रयान को जैद हामिद जैसे लोगों ने नहीं माना था, वैसे sun mission को भी नहीं मानेंगे, तो ये तो होना ही है क्योंकि जैद हामिद को भारत की कोई भी तरक्की मंजूर नहीं है, तो जैद हामिद इसे भी नहीं मानेगा। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हाँ, मैं चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.